तो दोस्तों, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हो, ये है रेड कलर की E5 series की शिंकानसेन बुलेट ट्रेन जो कि भारत जापान से इंपोर्ट करने वाला है। हाल ही में रेलवे ने ऐसा डिसाइड किया है कि वो 24 नई रेड कलर की शिंकानसेन बुलेट ट्रेन को जापान से इंपोर्ट करेगा। और मैं आपको ये जानकारी के लिए बता दूं कि इस पर काम ऑलरेडी शुरू भी हो चुका है। दरअसल जापान भारत के हिसाब से ट्रेनों को मैन्युफैक्चर और रीडिजाइन कर रहा है। और भारत का जो पहला बुलेट ट्रेन कॉरिडोर है जो कि मुंबई से लेकर अहमदाबाद के बीच में बनाया जा रहा है, वहां पर रेड कलर की हमें ये शिंकानसेन बुलेट ट्रेन देखने मिलने वाली है। दुनिया की जो सबसे फास्टेस्ट ट्रेन है वो है मैग्लेव ट्रेन, जिसकी जो रफ्तार है वो 600 किलोमीटर प्रति आवर की है। लेकिन ये एक प्रॉपर ट्रेन सेट नहीं है, क्योंकि हमारे नॉर्मल बुलेट ट्रेन जैसा ट्रैक्स पर नहीं चल सकती है। ये मैग्नेटिक लेविएशन सिस्टम से चलती है, यानी कि मैग्नेट से। लेकिन उसके बाद जो सेकंड नंबर पे सबसे फास्टेस्ट ट्रेन आती है वो है शिंकानसेन बुलेट ट्रेन। और जापान की ये E5 series की बुलेट ट्रेन सबसे एडवांस ट्रेन है और भारत इन्हीं ट्रेनों को इंपोर्ट करने वाला है अब जापान से। बुलेट ट्रेन ट्रेन सेट्स के साथ साथ भारतीय रेलवे ने जापान से super high speed magnetic rail tracks को भी मंगाया है। दरअसल इन रेल ट्रैक्स की जो सबसे खास बात है वो ये है कि ये 320 किलोमीटर प्रति आवर की रफ्तार को झेल सकते हैं, जो काम हमारे नॉर्मल रेल ट्रैक्स नहीं कर सकते। 511 किलोमीटर्स में इन रेल ट्रैक्स को बिछाया जाएगा मुंबई से लेकर अहमदाबाद के बीच में, जहां पर हर दिन 35 से भी ज़्यादा बुलेट ट्रेन चलाने का रेलवे का प्लान है। और यहाँ पर 90,000 से भी ज़्यादा लोग ट्रैवल करेंगे हर दिन। ये जो E5 series की शिंकानसेन बुलेट ट्रेन है इसमें 12 से भी ज़्यादा कोचेज होंगे। मुंबई से लेकर अहमदाबाद के बीच में हर आधे घंटे में एक बुलेट ट्रेन को चलाया जाएगा और भारतीय रेलवे कोई भी तरह का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहती है बुलेट ट्रेन ट्रेन सेट्स को लेकर। और इसी रीज़न के वजह से उन्होंने दुनिया की सबसे फास्टेस्ट बुलेट ट्रेन को भारत में इंपोर्ट किया है, जो कि शिंकानसेन बुलेट ट्रेन है। इसी के साथ साथ गुजरात में लास्ट मंथ जापान के कुछ ऑफिशियल्स आए थे और उन्होंने बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट का काम देखा है। और मैं आपको ये जानकारी के लिए बता दूं कि कंस्ट्रक्शन का काम देखकर वो काफ़ी ज़्यादा खुश हुए, क्योंकि अब बुलेट ट्रेन कॉरिडोर का काम काफ़ी तेज़ी से किया जा रहा है। इतना ही नहीं दोस्तों, बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट के लिए जैसे कि हम भारत का पहला अंडर वाटर टनल बना रहे हैं, वो भी मुंबई में 11 किलोमीटर के डिस्टेंस में। और आप वीडियो में देख ही पा रहे हो कि इसका काम भी काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से किया जा रहा है। पूरे भारत में अब तक 13 से भी ज़्यादा बुलेट ट्रेन कॉरिडोर्स फाइनलाइज्ड हो चुके। मुंबई अहमदाबाद बुलेट ट्रेन कॉरिडोर तो सिर्फ भारत का पहला बुलेट ट्रेन कॉरिडोर है। इसी के साथ साथ रेलवे ने हाल ही में साबरमती रिवर पे भारत का पहला हाई स्पीड ब्रिज को बनाकर तैयार कर लिया है। मैं इसे हाई स्पीड ब्रिज इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर जो बुलेट ट्रेन गुजरने वाली है उसकी रफ्तार होगी 320 किलोमीटर प्रति आवर की, और उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए इस ब्रिज को कंस्ट्रक्ट किया गया है। तो जैसा कि आप देख ही पा रहे हो कि बुलेट ट्रेन कॉरिडोर के लिए हम काफ़ी सारी नई नई चीज़ों को बना रहे, कंस्ट्रक्ट कर रहे, जो कि हमने पहले नहीं किए, फिर चाहे वो हाई स्पीड वाला ब्रिज हो या फिर अंडर वाटर टनल, ये सभी एक state of the art project है। भारत और जापान के बीच में हाल ही में बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट को लेकर एक मीटिंग हुई थी, जहां पर सिग्नलिंग सिस्टम के बारे में डिस्कशन किया गया था।
एक बार जब कॉरिडोर के कंस्ट्रक्शन का काम खत्म हो जाएगा तो जापानी भारत को सिग्नलिंग सिस्टम इंपोर्ट करके देगा। इसी के साथ साथ ये जो रेड कलर की शिंकानसेन बुलेट ट्रेन है, इसकी मैन्युफैक्चरिंग का काम हिताची कंपनी और कावासाकी कंपनी करने वाली है और बहुत ही जल्द रेलवे इसका टेंडर भी इशू करेगी। लेकिन इस टेंडर में एक प्रॉब्लम ये है कि अगर हिताची कंपनी और कावासाकी कंपनी पार्टनरशिप करके ट्रेन की मैन्युफैक्चरिंग करेंगे तो उससे जो ट्रेन को बनाने का कॉस्ट है वो भारत के लिए बढ़ जाएगा। लेकिन वहीं अगर ये दोनों अलग अलग टेंडर्स को इशू करेंगे तो उससे कंपटीशन क्रिएट होगा, जिसकी वजह से भारत के लिए कॉस्ट कम हो जाएगा ट्रेन सेट्स को मैन्युफैक्चर करने का। तो देखते हैं अब भारतीय रेलवे इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेगी। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी अपडेट भारत के पहले E five series red colour की शिंकानसेन बुलेट ट्रेन के ऊपर। तो दोस्तों इस पर आपकी क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। जय हिंद।